मैं ब्रिगेडियर Satinder Singh एट महार से हूँ। हमारी हिंदुस्तान की फौज ने बहुत लड़ाइयाँ लड़ी हैं और हमारे ऑफिसर्स, जे सी और जवानों ने बहुत ही उत्तम किस्म की बहादुरी दिखाई है। इसी तरह नाइनटीन एटी सेवन में हमारी यूनिट एट महार जाफना में स्थित थी और उस समय हमारी डेल्टा कंपनी ने Annaicoddai नाम के जगह में एक बहुत ही अच्छी और बहादुरी दिखाने वाली लड़ाई लड़ी। डेल्टा कंपनी को अक्टूबर के फर्स्ट वीक की बात है, एक जगह थी मर्थना मडम और वहाँ क्रॉस रोड, वहाँ पर बंकर बना रखे थे एल टी टी ने। डेल्टा कंपनी ने उसको अटैक किया और बहुत ही मुश्किल से उसको क्लियर किया और कैप्चर किया। जब डेल्टा कंपनी ने कैप्चर कर लिया था तो उनको पंद्रह सोलह अक्टूबर की रात में हुक्म मिला कि आप जाफना के ऊपर, जाफना की तरफ जाएंगे और जाफना से तकरीबन तीन या चार किलोमीटर दूर एक जगह है Annaicoddai, वहां पर जाके आप बेस बनाएंगे जिसे हम फौजी लैंग्वेज में फर्म बेस कहते हैं, ताकि दूसरा जो ब्रिगेड पीछे से आ रहा था उनको एक सहूलत मिल जाए और वो जाफना पर हमला करके उसको अटैक करके कैप्चर और क्लियर कर दे। तो पंद्रह सोलह अक्टूबर की रात को उडविल से डेल्टा कंपनी ने under major P S Ganpati company commander और उनके साथ दिलबाग शर्मा, जो कि मेजर दिलबाग शर्मा थे, इन दोनों ने डिसाइड किया कि हम रोड्स के थ्रू नहीं जाएंगे, हम क्रॉस कंट्री जाएंगे, बिल्ड अप एरिया जहाँ की बहुत सारे वहाँ पर घर थे, पाम और कोकोनट ट्री थे, विजिबिलिटी बहुत कम थी, बारिश भी हो रही थी। बेसिकली वो रोड इसलिए अवॉइड करना चाहते थे क्योंकि जितनी भी रोड थी श्रीलंका में उस समय जाफना में, उन पे I D लगा रखी थी, फायर से कवर थी और जितने भी क्रॉस रोड थे वहां पर उन्होंने फील्ड फोर्टिफिकेशन बना रखे थे और उनको क्लियर करना बहुत मुश्किल था। डेल्टा कंपनी ने सोलह तारीख अक्टूबर की सुबह अपना इन्फिल्ट्रेशन टाइप ऑपरेशन शुरू किया और क्रॉस कंट्री होते ये जगह एक थी नवाली। जब नवाली पास पहुंचे तो अचानक मंदिर की घंटियां बजने लग पड़ी। उस समय पता नहीं था कि क्या क्यों बज रही है सुबह सुबह। तब तक मिलिटेंट से कोई भी इनकाउंटर नहीं हुआ था। बाद में पता लगा कि ये जो घंटियां थी ये मिलिटेंट्स का सिग्नल था कि इंडियन पीस कीपिंग फोर्स यहां से मूव कर रही है। तभी अचानक देखा कि चार एक मिलिटेंट फोर्स के पीछे पीछे कंपनी के पीछे चल रहे हैं। उन पर फायर किया और ये चारों मिलिटेंट भाग गए।
जब ये एडवांस किया उन्होंने आगे से, एक वहाँ ग्रोव आया, पाम एंड कोकोनट ग्रोव बोलते हैं उसको हम। तो जैसे ये बाहर आए तो सामने से Annaicoddai के इलाके से फायर आया। वहाँ एक छोटी सी खेती थी और खेती के अंदर बाड़ थी छोटी छोटी और उसमें साथ में पेड़ लगे हुए थे छोटे छोटे, ज़्यादा बड़े नहीं थे। जैसे ही सामने से फायर आया तो कंपनी ने अपनी पोजीशन खेती में ले ली। जैसे ही अपनी कंपनी ने खेती में ली तो कंपनी कमांडर साहब ने एक जवान जो कि एल एम जी नंबर one था और नंबर टू को लेके एक छोटी सी पेट्रोल लेके गए। जैसे ही वो खेती से बाहर निकले और जवान ने पोजीशन ली तो एक ही गोली आई और जवान के गले में लग गई और वो वहीं पर शहीद हो गया। जब कंपनी कमांडर ने देखा इधर से जाना मुश्किल है तो कंपनी कमांडर वापस खेती में आ गए। उसी समय रेड हार्ट एरिया जो कि नॉर्थ साइड से था वहां से भी फायर आना शुरू हो गया और अचानक जो पाम एंड कोकोनट ग्रुप छोड़ के आए थे वहां से भी, यानी कि चारों तरफ से फायर शुरू हो गया। थोड़ी थोड़ी बारिश भी हो रही थी। जैसे ही हुआ तो जवानों ने एकदम अपने वहीं पर डिगिंग शुरू कर दी। जो डिगिंग टूल्स जैसे बेलचा गिनती बहुत कम थे और इनके पास एमुनिशन भी कम था, because उन्होंने उनको बोला था कि सोलह तारीख शाम तक आपका जो दूसरा ब्रिगेड पीछे से आ रहा है वो आपके साथ लिंक अप कर लेगा। तो मैटर सिर्फ बारह घंटे की बात थी, तो खाना भी नहीं ज़्यादा कैरी कर रहे थे और hundred rounds per man on on weapon scale बोलते हैं वो जवानों के पास था। तो जित जो जवान थे उन्होंने चमचों के साथ, बेनेट के साथ और जो भी मग कप जो भी था उसके साथ डिगिंग शुरू कर दी। जैसे ही डिग किया, क्योंकि ये जगह Annaicoddai बिल्कुल लगून के साथ थी और आ, जो समुद्र था बहुत पास था, तो नीचे से पानी रिसना शुरू हो गया। इस समय लड़ाई चल रही थी, ऊपर से गोलियां आ रही थी और छुपने की कोई जगह नहीं थी। हमारी जो मोटर्स होती हैं वो तकरीबन साढ़े पाँच किलोमीटर फायर करती हैं। वो जो हमारी मोटर्स थी उन्होंने दोनों तरफ, खेती के दोनों तरफ यानी कि साउथ और वेस्ट की तरफ, ईस्ट की तरफ फायर करना शुरू कर दिया। उसी समय वन मराठा लाइट इन्फेंट्री और जाफना किले में थी, उनकी मोटर ने भी सपोर्ट करना शुरू कर दिया। हमारी आर्टिलरी ने भी चारों तरफ शुरू कर दिया ताकि मिलिटेंट्स क्लोज इन ना हो, वो ट्राई कर रहे थे। इसी प्रकार सारा दिन लड़ाई चलती रही। रात के टाइम पे company commander major P S Ganpati ने बोला कोई फायर नहीं करेगा और अपना एमुनिशन बचा के रखो। तो जब इन्होंने एक दो घंटे फायर नहीं किया तो मिलिटेंट देखने के लिए आए कि कहाँ चले गए। जैसे वो नज़दीक आए तो कंपनी कमांडर साहब ने फायर किया, बाकी जवानों ने फायर किया और चारों के चारों मिलिटेंट को वहीं पर ढेर कर दिया। उसके बाद लड़ाई चलती रही। नेक्स्ट डे सुबह इसी दौरान जो हमारी गनशिप्स होती हैं यानी कि हेलीकॉप्टर्स, वो भी चारों तरफ आके फायर डालते थे कि मिलिटेंट दूर रहे, और मिलिटेंट बहुत ज़्यादा थे।
चारों तरफ से उनका इलाका था, उनको पता है क्या हो रहा था, और चारों तरफ से फायर आना शुरू हो गया। नेक्स्ट डे भी लड़ाई चलती रही, एमुनिशन कम हो गया। एक टाइम आ गया था जबकि कंपनी कमांडर के पास सिर्फ आठ गोलियां बची थी, और जो मीडियम मशीन गन थी, वो मशीन गन होती है जो कि बिल्कुल स्पॉट की तरह फायर करती है, तो मिट्टी के कारण और ऊपर बारिश के कारण वो सिंगल शॉट फायर कर रही थी। लेकिन इस माहौल में हमारे ऑफिसर्स, जे सी और जवान तगड़े रहे और अपने मोर्चे संभाले रखा। फर्स्ट डे ही हमारी कैजुअलिटी हो गई थी जब फायर हुआ था, और लेकिन जवान तगड़े थे और फायर करते रहे जब जरूरत पड़ती थी। सेकेंड नाइट को अगेन बड़ा मुश्किल हो गया। तब सी ओ साहब, जो कि हमारे कर्नल साहब थे, कर्नल बी एस राठी, उन्होंने देखा कि एक पेट्रोल भेजी जाए एमुनिशन लेके। उस पेट्रोल का नाम था सुसाइड स्क्वाड रखा गया, क्योंकि लगता था इसमें कोई वापस बचेगा ही नहीं। और साथ में कैप्टन सुनील चंद्रा थे लीडर, और ये पेट्रोल एमुनिशन लेके आई। इनका भी रास्ते में तीन बार एम्बुश हुआ और बहुत मुश्किल से क्रॉल करते करते ये तकरीबन उसके अंदर पहुंचे, खेती के अंदर। सुबह के टाइम पे जैसे ही खेती में पहुंचे तो सुबह का टाइम था, तो कंपनी कमांडर साहब ने देखा कि एमुनिशन अंदर आ गया है, जवानों में और भी हौसला ज़्यादा बढ़ गया। उसी दौरान कैप्टन सुनील चंद्रा साहब थोड़ा सा उठे और एक गोली पीछे से आई और उनके सर पे लगी यहाँ पर, और हेलमेट के साथ में वो उनका वहीं पर शहादत उनको मिल गई। एक ऑफिसर डेथ हो गई थी। इस समय तक तीन या चार जवान हमारे शहीद हो चुके थे। और जब मिलिटेंट्स क्लोज आते थे तो उसी समय हम लोग आरटी आरटी फायर बुलाते थे, घमासान आरटी फायर। उस आरटी फायर से एल टी टी की काफ़ी नुकसान हुआ। रात के समय उनकी चीखें सुनाई देती थी जब आरटी फायर आता था, और काफ़ी उनकी आवाज़ें आती थी, तमिल में बोल रहे थे। सेकेंड नाइट उन्होंने देखा कि अभी तक तो I P का लड़ रही है, और पीछे क्या हुआ, जो हमारा ब्रिगेड आला था पीछे, जो शाम तक सोलह तारीख शाम तक पहुंचना था, वो because पीछे ही उनका एम्बुश हो गया, I D लगा के उनकी गाड़ियां उड़ गई, तो वो ब्रिगेड नहीं पहुंचा। तो ये जो कंपनी थी डेल्टा कंपनी, ये अकेले ही किस प्रकार बहत्तर घंटे तक बिना खाना और जो एमुनिशन लेके आए थे उसी मुताबिक लड़ते रहे। दूसरे दिन हेलीकॉप्टर से एमुनिशन फेंका गया, लेकिन जितना एमुनिशन गिरा वो खेती के बाहर गिर गया। अब खेती के बाहर जाना बड़ा खतरनाक था, लेकिन सिपाही जोगा सिंह, उसने बहुत ही बहादुरी दिखाई। वो भागा और जाके दो बक्से उठा के लेके आया। उसको देखते हुए जो बाकी जवान थे वो भी बड़े बहादुर हो गए और वही भागे और पूरा एमुनिशन लेके अंदर आ गए। एल टी टी उसमें फुल फायरिंग कर रहा था इनके ऊपर।
इसी तरह लड़ाई चलती रही और तीसरे दिन उन्नीस तारीख को अल्टीमेटली जाके जो पीछे वाला ब्रिगेड था उसका लिंकअप हुआ। इस लड़ाई के दौरान हमारे एक अफसर और दस जवान शहीद हो गए। एक समय ऐसा आ गया था कि कंपनी के अंदर एक अफवाह फैल गई उसी लड़ाई के दौरान कि हमारे दोनों अफसर शहीद हो गए हैं। तो जब ये अफवाह आई तो एक जे सी ओ थे मुकुंद गवे, उसने आकर अफसर बताया, साहब ऐसा एक अफवाह फैला है। तो मेजर दिलबाग साहब खड़े हुए और इन्होंने उस समय एल टी टी बोल रहे थे, माइक अपना माइक्रोफोन लाए थे बड़े बड़े कि I P K F surrender, I P K F surrender. तो दिलबाग शर्मा साहब ने उठे और जवानों को हौसला देने के लिए और ये दिखाने के लिए कि हम अभी जिंदे हैं और आज लड़ेंगे, इन्होंने उनको बहुत ऊंची ऊंची गालियां निकाली। अभी गालियां उनको एल टी टी को समझ नहीं आती, लेकिन अपने जवानों को हौसला मिला कि हमारे अफसर साहब यहीं पर हैं और लड़ाई कर रहे हैं। इसी तरह ये लड़ाई चलती रही और जब वो ब्रिगेड आया पीछे से लिंकअप हो गया और लिंकअप होने के बाद कंपनी ने कुछ सांस ली, लेकिन उसी समय उस ब्रिगेड को हुक्म आया कि आप आगे जाफना मूव करो। तो कंपनी दोबारा वहीं पर लड़ाई करती रही तकरीबन बहत्तर घंटे तक, बिना खाना, कम एमुनिशन। और इसी तरह जो हमारे एक अफसर और दस जवान शहीद हो गए थे उनको लड़ाई के दौरान ही दबाया गया वहीं पर। उसके बाद जब लड़ाई खत्म हो गई, सब अच्छा माहौल ठीक हो गया, उनकी जो मॉर्टल रिमेन्स थी वो निकाली गई और जैसे हमारे धर्म के मुताबिक होता है उनको जलाया गया। उस समय मैं भी वहीं खड़ा था और एक वो बहुत ही इमोशनल था क्योंकि कैप्टन चंद्रा और जो हमारे जवान थे वो सबको हम जानते थे और उनकी हमने कैसे आइडेंटिफाई किया। अफसर साहब की तो बॉडी हमने आइडेंटिफाई कर ली क्योंकि वो अलग जगह हमने दबाई थी। जवानों का पता नहीं लग रहा कौन जवान कहाँ पर है। उनकी बेल्ट और एंकलेट के ऊपर जो नंबर लिखा होता है उससे पता लगा कि कौन कहाँ पर था। बाकी उनके शरीर तो खत्म हो गए थे, बहुत एक इमोशनल स्टेट था। लेकिन कहने की बात यह है कि हिंदुस्तान की फौज ने एक बार फिर दिखा दिया कि हमारे जवान बहादुर हैं और कैसी भी कोई स्थिति आए हम उस स्थिति को हैंडल कर सकते हैं और अपने देश के लिए जान तक निशावर कर सकते हैं। Thank you.